हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? ये गट्टे की सब्ज़ी मैंने जब श्रुति दीदी आए थे ना मेरे घर, तब मैंने वो बाज़ार से ख़रीदी थी, रखी हुई थी फ्रिज में, रोटियाँ भी काफ़ी रखी थी तो मैंने इसी में से एक डेढ़ रोटी खा ली थी, बाकी मैंने डिस्कार्ड कर दी थी करीबन दस दस रोटियाँ। क्या करती, अब इतनी बासी रोटी थोड़ी खाई जाती है। और ये तंदूर की रोटियाँ जो तो वैसे भी सख्त हो जाती हैं दो तीन घंटे बाद ही, साथ ही साथ खाने वाली होती हैं। फिर मैंने कहा नहीं रहने देनी थी, कोई फ़ायदा नहीं है। फिर ये कल का दिन था और कल मैंने विहान के लिए दलिया बनाया था रात को और मीठा दलिया बनाया था क्योंकि मैंने सारे टेस्ट विहान के करवा लिए हैं और विहान को कोई आ, मतलब शुगर नहीं है। बच्चे को थोड़ा बहुत मीठा तो देना भी चाहिए। मैं इतने साल हो गए दो साल से बिल्कुल ही हाँ टॉफ़ी वगैरह वाला मीठा अच्छा नहीं होता बच्चों के लिए लेकिन थोड़ा बहुत घर में आप बना रहे हो तो दे सकते हो। तो वैसे नमकीन दलिया भी विहान खुश होकर खाता है बट कल विहान को मीठा दलिया मेरे को क्योंकि मेरे को बहुत पसंद है मीठा दलिया। तो मैंने कहा विहान को पसंद आएगा। हाँ ज़्यादा से ज़्यादा ये करूँगी, अभी तो चीनी रखी हुई थी, एक गुड़ ले आऊँगी, शक्कर ले आऊँगी, कुछ इस तरीके का मीठे का, थोड़ा बहुत घर पे बनाया करूँगी मैं। ऐसा कुछ नहीं है, मैंने वो डॉक्टर से भी पूछ लिया है, थोड़ा बहुत मीठा दे सकते हैं, बिल्कुल ही बंद करने की ज़रूरत नहीं है। बस प्रोसेस्ड फ़ूड मत दो, जो भी बनाना है ना आप घर पे बना के खिला दो बच्चे को, चाहे बर्गर भी बनाना है ना तो बर्गर घर बाहर से ख़रीदने की बजाय ब्रेड ले आओ, घर पे ही टिक्की बनाओ, घर पे ही उसमें फिलिंग करके घर पे ही बना दो। चीज़ें जो भी बाहर मिलती है ना बाज़ार में वो सब घर पे बना के खिला दो, लेकिन बस ये है कि घर पे अपने अच्छा से बढ़िया बनाओ, बच्चे को खिलाओ। तो अभी मेरी थोड़ी सी देखो टेंशन कम हुई है दिमाग से कि हाँ बच्चे की मैंने पच्चीस सौ रुपये के टेस्ट करवाए तो थोड़ा मेरे को रिलैक्स फील हो रहा है। और अब मैंने बस ठान लिया है कि निधि अब तू ना टेंशन नहीं लेगी क्योंकि तू डरती ज़्यादा है, इस वजह से ना तू फिर टेंशन में आ जाती है। तो तेरे को डरना नहीं है, तेरे को दिमाग में ये थॉट लाना ही नहीं है और बस अच्छा अच्छा सोचना है। क्योंकि जैसे जब हम ज़्यादा नेगेटिव सोचते हैं ना, तो मैंने भी अभी पता है एक बुक है रहस्य नाम से है, द सीक्रेट, वो ख़रीदी थी, तो वो मैंने कुछ पन्ने उस बुक के पढ़े हैं मैंने, तो मैं उसमें लिखा हुआ है कि जो हम सोचते हैं ना, हम जो नहीं चाहते वो हम सोचते हैं तो हमारी लाइफ में वो ही ज़्यादा होता है, क्योंकि हम नेगेटिविटी को अट्रैक्ट करते हैं जब हम नेगेटिव सोचते हैं अपनी लाइफ को लेके। अगर हम डरेंगे कि हमारी लाइफ में ये हो जाएगा वो हो जाएगा तो वो सच में हो जाएगा, क्योंकि हमारे दिमाग में वो चीज़ बार बार चल रही है। तो वो फ्रीक्वेंसी ना हम अपने मतलब डबल ट्रिपल कर देते हैं हमारे दिमाग में सोच सोच के। तो हमें हमें जो चाहिए है ना अपने अपने लिए वो सोचना है। तो मैं अपने बच्चे की अच्छी हेल्थ चाहती हूँ, तो मुझे ये दिमाग में नहीं लाना है नेगेटिव थॉट, मेरे को ये लाना है कि मेरा बच्चा बिल्कुल हेल्दी है, ये सोचना है, बिल्कुल शरीर स्वस्थ है और आगे बिल्कुल अच्छे से हेल्दी रहेगा। इस तरीके के थॉट्स ही अपने माइंड में रखने हैं, अपने आप को कंट्रोल रखना है माइंड को। तो इसीलिए अच्छी किताबें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इस टाइम मैं बहुत किताबें पढ़ रही हूँ, आपको मैं बताऊँ, मैं डेली दो घंटे निकाल रही हूँ टाइम, रात को निकालती हूँ टाइम। मैं करीबन कोशिश करती हूँ कि मैं साढ़े आठ बजे तक रात को फ्री हो जाऊँ और रात को बैठ के दो घंटे मैं बुक्स पढ़ती हूँ। मैं सच में दो दो किताबें एक टाइम पे पढ़ रही हूँ।
एक किताब जैसे एक घंटा पढ़ती हूँ, फिर दूसरी दूसरी कंसेप्ट पे दूसरी किताब है, बुक है, वो मैं पढ़ती हूँ। दोनों बुक साइड बाय साइड चलती है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा पढ़ाई करना चाहती हूँ। मेरे को पता नहीं क्यों अंदर से अब इतने सालों में नहीं आया, लेकिन अब मेरा दिल करता है कि मैं पढ़ाई करूँ, मैं बुक्स, बहुत सारी बुक्स पढ़ना चाहती हूँ। मैं सच में मैं पढ़ाई लिखाई से जुड़ना चाहती हूँ दोबारा से। मुझे और बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे खुशी मिलती है जब मैं बुक्स पढ़ रही हूँ अब इतनी अलग अलग तरीके की। और अब मैं ना कोशिश करती हूँ कि विहान को जल्दी सुलाने की। कल विहान सोया रात को दस बजे, लेकिन मैंने साढ़े आठ बजे ना रात को थोड़ी देर के लिए जैसे लाइट वाइट बंद करने की कोशिश करती हूँ, विहान को लेटा देती हूँ ताकि खाना वाना खा के विहान कोशिश ये है कि साढ़े आठ बजे तक बच्चा फ्री हो जाए, क्योंकि इससे ना बच्चे की नींद पूरी होनी भी बहुत ज़रूरी होती है। और अच्छा एक बात और मैं बता देती हूँ, मैंने वो फ़्लाइट के पैसे थे, ट्रांसपोर्टेशन के जितने भी पैसे थे, मैंने वो जो डलवा दिए हैं। मैंने कल बैंक में गई थी अपने बैंक में और वो करवा दिया था, जैसे अकाउंट नंबर वगैरह डाल के वो जो करते हैं। तो बाईस हज़ार रुपये मैंने डलवा दिए हैं और मुझे कल कमेंट भी आ रहे थे कि आप क्यों डलवा रहे हो, तो देखो वो तो मेरा ही खर्चा था। मैं आप लोगों को मैंने बताया हुआ है कि मैं मायके में जो भी होता है ना पैसों का, मैं पूरा हिसाब रखती हूँ। अगर सौ रुपये ना मैं उनको देती ना मैं उनसे लेती, मैंने वो हिसाब है। हाँ, जब मेरी मम्मी मेरे पास रहा करते थे तो मैं उनका खर्चा मैं खुद उठा रही थी, ये बात सच है। मैंने कभी अपने मायके वालों से नहीं मांगा क्योंकि मम्मी मेरे साथ रह रहे थे उस टाइम। लेकिन अदरवाइज़ जो है ना खर्चा जो मेरा और विहान का खर्चा है वो मैं खुद ही उठाती हूँ। अब मेरा क्या था कि एकदम से मेरे भाई की जैसे एक्सीडेंट की न्यूज़ मिली तो एकदम से नहीं रुका गया, तो फ़्लाइट में एकदम से टिकट बुक करवाई थी। तो एकदम से जब आप टिकट बुक करवाते हो ना प्लेन की, तो वो एकदम से बहुत महंगी मिलती है, आठ आठ हज़ार रुपये की मिलती है टिकट। और वही टिकट अगर आप कई दिन पहले बुक करवाओ तो क्या पता दो तीन हज़ार की भी मिल जाए। तो उस टाइम एकदम से ज़रूरत थी, तो इसीलिए इसीलिए ना एकदम से ज़्यादा खर्चा लग गया। वरना तो अगर पता है थोड़ा सा भी ये होता ना कि मान लो पता चल जाता, अगर फ़ोन पे ही पता चल जाता कि मेरा भाई अगर ठीक है या मतलब उसकी उसका वो एक्सीडेंट भी तो बहुत बड़ा हो गया था। अगर ये होता ना कि जैसे मेरा भाई बात भी कर रहा होता फ़ोन पे या इतनी भी उसकी हालत होती, तो फिर हम लोग फिर आराम से भी आ सकते थे, ट्रेन से भी आ सकते थे कि चलो ठीक है बोल रहा है। लेकिन उसकी कंडीशन ज़्यादा ख़राब हो गई थी, उसका बहुत मेजर एक्सीडेंट हुआ था मेरे भाई का। तो इसीलिए क्योंकि आईसीयू में था और बिल्कुल ही मतलब उस टाइम हमारा एकदम से फैमिली का पहुंचना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि फिर वही है ना कि डॉक्टर्स को साइन वगैरह भी चाहिए होते हैं, कोई भी वो प्रोसीजर बिना किसी अटेंडेंट के तो नहीं कर सकते ना, कि जब फैमिली के मंजूरी के बिना वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। तो इसीलिए हमारा होना वहाँ पे जल्दी से जल्दी ज़रूरी था, क्योंकि असम बहुत दूर है हिसार से। तो इसके बाद ये देखो मैंने दलिया बनाया और बहुत अच्छा दलिया बना था। मैंने ना दलिया भून के घी में रख रखा है डब्बे में, जब भी बनाना होता है ना फटाफट बना देती हूँ। तो मीठा दलिया बनाया मैंने, चीनी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करी बट अच्छा बना था। तो विहान ने बहुत अच्छे से खा भी लिया था। तो वही है ना, बच्चे को पसंद भी आया। विहान मुझे बोल के गया स्कूल जाने से पहले कि मम्मी आज टिफ़िन में मुझे फ्रेंच फ्राइज़ देना। मैंने कहा बना लेती हूँ।
ये सही बन गए थे फ्रेंच फ्राइज़ एकदम। करारे बने थे। इसमें से थोड़े से एक छोटी कटोरी में मैंने भी थोड़े से यही खा लिए सुबह नाश्ते में, क्योंकि मैंने सोचा मैं स्पेशल अपने लिए क्या बनाऊँ। तो यहाँ अच्छे से मैंने इसको तेल निकाल दिया था और बिल्कुल करारे बने थे, बहुत अच्छे, क्योंकि मैंने हाई फ्लेम पे बनाए थे। तो विहान यही मुझे बोल के गया था कि मम्मी टिफ़िन में फ्रेंच फ्राइज़ देना मेरे को अभी स्कूल जाते हुए। मैंने कहा ठीक है, मैं दे दूँगी। तो इसीलिए मैंने बना दिया। मैंने कहा बच्चा फिर क्या है ना, विहान की पसंद का नहीं दूँगी टिफ़िन में तो वो वैसे का वैसा ही टिफ़िन वापस ले आता है। गुड मॉर्निंग एवरीवन, ये वीडियो आज ही की है और आज ही जाएगी और अभी सुबह के दस बज रहे हैं। तो मैं कुछ चीज़ें आप लोगों के साथ यहाँ पे फेस टू फेस क्लियर कर देती हूँ। देखिए जो फ़्लाइट वगैरह के जो पैसे हैं जो मैंने जमा करवाए हैं वो मेरे ही पैसे थे, मतलब मेरा ही खर्चा था। क्योंकि देखो अगर मैं ना जाती तो उनका खर्चा थोड़ी लगता मेरा, अगर मेरा और विहान का। और विहान की पूरी टिकट लगी थी वो फ़्लाइट में, प्लेन में, क्योंकि बच्चा, बच्चे की ऐसा नहीं है मतलब जैसे मेरे साथ मतलब पूरी सीट उसने भी मतलब ली थी, तो इस तरीके से उसका भी पूरा ही लगा था। तो देखो ये तो खर्चा मुझे देना ही था, ठीक है। बस ऐसी कोई बात नहीं है कि आप लोगों के जो कमेंट्स आ रहे थे कि आप क्यों दे रहे हो, भाई मेरा मेरे ऊपर हुआ खर्चा था और मेरा ही खर्चा था और मैं काफ़ी सालों से सेपरेट रह रही हूँ। आपको भी पता है मैं मेरे मायके में नहीं रह रही हूँ, ना ही मैं ससुराल में रह रही हूँ, और मैं मेरा और विहान का खर्चा मैं खुद ही उठाती हूँ और मैं अपना हिसाब रखती हूँ। मैं ये बात सच है कि मतलब मैं अगर मतलब ना मैं अभी अभी देखो जब तक मैंने यही कहा था कि मेरी मम्मी मेरे साथ रह रहे थे ना साढ़े तीन साल से, तो मैं उनका खर्चा उठा रही थी साढ़े तीन साल से, मतलब मैं मतलब मेरे को ऐसा कोई वो नहीं थी क्योंकि वो मेरे साथ रह रहे थे, ठीक है। वो चीज़ होती है कि चलो, लेकिन एज सच मैं जैसे मतलब बाकी मैं अपना हिसाब ऐसे रखती ही हूँ कि मतलब ना मैं मेरे मायके वालों से लूँ ना मैं उनको दूँ उस तरीके से, ठीक है। बस मैं मेरा जो खर्चा है मैं अपना खुद उठाती हूँ। इसीलिए मैं यूट्यूब पे वीडियोज़ भी आप देखोगे, लाइफ की कितनी भी बुरी सिचुएशन है फिर भी कोशिश करती हूँ एक दो एक दो वीडियो करके चली जाए। मैंने आज तक कभी भी काम करना बिल्कुल भी यूट्यूब पे इसीलिए नहीं छोड़ा, कभी आज तक ब्रेक नहीं लिया मैंने, क्योंकि मुझे पता है कि देखो मुझे मेरे बच्चे को और मेरा सर्वाइवल करना है और वो मैं सर्वाइव कैसे करूँगी, क्योंकि मैंने यूट्यूब पे ऐसा टाइम देखा, इवन अभी भी देखती हूँ, कई बार मेरी कोई वीडियो होती है शायद डेढ़ सौ ही रुपये कमाती है, एक वीडियो डेढ़ सौ रुपये, कोई कोई 200 कमा लेती है, कोई 300 भी कमा लेती है, कोई 400 भी कमा लेती है, वो व्यूज़ पे डिपेंड करता है। कई बार मेरी वीडियोस 200 रुपये भी कमाए हैं किसी किसी वीडियो ने। जब व्यूज़ सात आठ हज़ार छः हज़ार पे आ जाते हैं तो मेरी सैलरी कुछ नहीं होती, क्योंकि मेरा आजकल आरपीएम डाउन चल रहा है मेरे चैनल का। उसमें क्या होता है ना कि आपके व्यूज़ अच्छे भी हो तब भी सैलरी कम बनती है, और वो पता नहीं क्यों पिछले डेढ़ दो महीने से हो गया है मेरे चैनल का आरपीएम लो चल रहा है अभी, या तो पता नहीं क्यों चल रहा है, चलो जाने दो वो बात। तो बस मैं ये कह रही थी कि ना ये ना कोई देखो यूट्यूब की इनकम कोई ऐसा तो नहीं है ना कि मतलब आज ज़्यादा कभी कल कम कभी कुछ कभी कुछ ऐसे ही लगी रहती है। तो इसीलिए मैं रेगुलर काम करती हूँ कि ये सोच के कि मेरी हर मंथ मेरा ये रहता है कि एक सैलरी तो आ ही जाए, क्योंकि यूट्यूब से क्या होता है ना कि आपके मिनिमम आठ हज़ार रुपये बनने ही चाहिए। अगर आठ हज़ार से रुपये से कम बने हैं ना आपकी, तो यूट्यूब जो है ना सैलरी अगले दो महीने की इकट्ठी देता है, वो उस महीने की नहीं देगा।
तो इसका मतलब आठ हज़ार रुपये तो आपको हर महीने बनाने ही बनाने पड़ते हैं यूट्यूब से, तभी आपकी महीने की अकाउंट में सैलरी आती है। मिनिमम आठ हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार रुपये तो आपको निकालने ही पड़ते हैं यूट्यूब से। अगर आप नहीं, इससे कम करोगे, मान लो आपने छः हज़ार रुपये बनाए महीने के यूट्यूब से तो वो सैलरी अगले महीने की जो सैलरी होगी ना आपकी, मान लो सात आठ हज़ार तो जुड़ के बारह चौदह हज़ार आएगी। ये चीज़ होती है। तो इसीलिए देखिए, मेरे को अभी क्या है ना, देखो मेरे पास और भी पता है क्या, देखो अभी बाईस हज़ार तो ये खर्चा हो गया, इसके अलावा अभी अड़तीस सौ रुपये का मेरा एक घर का बिजली का बिल मुझे भरना है, उसके अलावा अभी देख लो क्या हो गया, मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा, शायद मुझे नेक्स्ट मंथ या नेक्स्ट नेक्स्ट मंथ विहान की फिर छः हज़ार ट्यूशन स्कूल की फ़ीस भी भरनी है, ट्यूशन फ़ीस भी भरती हूँ मैं, अभी दो ढाई हज़ार मेरा मेंटेनेंस कम से कम दो तीन महीने का इकट्ठा हो रहा है, मेरा को लग रहा है तीन एक हज़ार वहाँ पे भी मेरे जाएँगे। उसके अलावा भी अभी सर्विस भी करवानी है मुझे, अब एसी की सर्विस की भी दूसरी सर्विस नज़दीक आ रही है, मुझे वो भी करवानी है एसी की सर्विस भी। और भी बहुत सारे खर्चे होते हैं। देखिए अभी जो मुझे अभी फ़िलहाल करवाने हैं, मेरे को पता है मेरा प्रॉपर्टी टैक्स का वो आ रखा है नोटिस दोनों घरों का, कम से कम दस बारह हज़ार रुपये मेरे को भरने हैं। अभी पिछले दो तीन सालों के मैंने नहीं भरे हैं, आपको भी पता होगा प्रॉपर्टी टैक्स लगता है, वो भी मेरे को एक साल पहले आए हुए हैं, उस पर कितना मेरा फ़ाइन भी लग चुका होगा। सोचिए देखो ना इंटरेस्ट भी लग रहा है क्योंकि मतलब वो उसमें भी दोनों घरों का मिला के वो भी मुझे अच्छा खासा दस बारह हज़ार का भरना है। तो इस तरीके से देखिए खर्चे इतने ज़्यादा हो जाते हैं मतलब बीच में थोड़े बहुत रखने भी पड़ते हैं क्योंकि कई बार मोटर ख़राब हो जाती है मेरे घर की तो वो मोटर ठीक करवाने के फिर एकदम से पंद्रह सौ, सोलह सौ रुपये ऐसे लग जाते हैं मेरे, और मोटर भी बार बार ऐसी है मेरे घर की लगी हुई जो जिसकी वाइंडिंग जल जाती है कहीं, वो दो बार जल चुकी है तो पंद्रह सौ रुपये तो एकदम से निकलते हैं मोटर ठीक करवाने के, हर दो तीन महीने बाद गड़बड़ हो जाती है, कई बार बिजली ख़राब हो जाती है, कभी कुछ ना कुछ तो आपको पता ही है घर में लगा ही रहता है खर्चा। ऊपर से अभी डॉक्टरी खर्चा भी देखो, विहान के मैं ढाई हज़ार रुपये दे के आई हूँ। ऊपर से जैसे अभी असम गई थी तो वहाँ भी मैंने तीन चार हज़ार रुपये खर्च कर दिए, क्योंकि वहाँ मतलब कुछ किताबें भी खरीदी थी, बुक्स खरीदी थी इस तरीके से। तो मैं वही चीज़ें बता रही हूँ, देखो जो खर्चे होते हैं देखो वो तो मतलब होते ही हैं, देखो करने पड़ते हैं। तो उसके लिए देखो मेहनत करके वीडियोस भी बनानी पड़ती है, कमाना भी पड़ता है। जब आपको पता है आप सिंगल मदर हो, आप आप सिंगल हैंडेड हो और आपको खुद ही कमाना है, तो आप ब्रेक कैसे ले सकते हो यूट्यूब से? चाहे कोई भी कंडीशन हो, आपको वीडियो तो डालनी पड़ती है, आप कैमरा नहीं छोड़ के साइड में रख सकते हो। आप इस चीज़ को समझो, क्योंकि आपको आपका खर्चा निकालना है। अच्छा एक बात और मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, किसी ने मेरे ऊपर ना ये इल्ज़ाम लगाया था ना कि मैं वीडियो वीडियो बना रही थी और मैंने मेरे भाई के वहाँ गई थी आईसीयू में और रिपोर्ट नहीं लेकर आई और मैंने कहा था कि मैं रिपोर्ट ले आऊँगी, तो मैं यहाँ पे एक बात बता देती हूँ, ठीक है? मैं क्या करूँ, मैं रिपोर्ट कहाँ से लेकर आऊँ जब डॉक्टर दे ही नहीं रहे थे रिपोर्ट। मैं गई थी आईसीयू वार्ड में, मैंने मांगी थी रिपोर्ट और कि मेरे को एक बार बताओ, अगर मैं वहाँ से मान लो जो जहाँ पे वो गेस्ट हाउस था वहाँ से लेकर अगर मैं हॉस्पिटल तक पैदल जा रही हूँ, पंद्रह मिनट में पैदल तो जा ही रही हूँ, तो जाते जाते अगर मैंने कैमरा उठा के उधर उधर की थोड़ी बहुत वीडियो शूट कर लिया तो इसमें मैंने किसका नुकसान कर दिया? मैं अपना काम कर रही हूँ तो मेरे काम से किसी को क्या प्रॉब्लम है?
ठीक है कि मेरे मैं, मैं अगर मान लो यहाँ पे हिसार में रहती तब भी तो मैं अपना काम करती ना। मैं अपनी वीडियोस तो डालती ना। भाई बात बताओ अगर मैं कमाती ना मैं कमा नहीं रही होती तो मैं वहाँ तक पहुँच भी पाती असम तक। मैं अपना खर्चा कैसे उठाती मेरा और विहान का? आने का जाने का पूरा खर्चा हर चीज़ का मैंने खुद उठाया ना। तो कैसे उठा पाई मैं? क्योंकि मैं काम कर रही थी यूट्यूब पे। अगर मैं यूट्यूब पे काम नहीं करती, अपनी वीडियोस नहीं लाती तो मैं कैसे पैसे भरती? अब आप ये बताओ, मैं अभी बाईस हज़ार रुपये कैसे दे पाती अगर मैं काम ही ना कर रही होती? जरा आप इस चीज़ में थोड़ा दिमाग लगाइए। तो मेरा काम करना एक सिंगल मदर के को आप ऐसे क्वेश्चन नहीं लगा सकते कोई भी हो कि हाँ आप काम क्यों कर रहे हो, आप वीडियो क्यों बना रहे हो? भाई ये मेरा काम है, मुझे करना ही करना पड़ेगा, वरना मैं सर्वाइव कैसे करूँगी? ठीक है, और मैंने ऐसा नहीं था, मैंने क्लिप्स लेके रख ली थी, लेकिन मैंने को ये था कि जब मुझे कभी टाइम मिलेगा, मैं तब एडिट करके डाल दूँगी। ठीक है, ऐसा तो नहीं है ना कि मैंने उसी टाइम में, जब मेरे पास टाइम था, उस टाइम तो मैं सिर्फ़ बैठ के ही बातें करके वीडियो बना रही थी। मैंने जब यहाँ आई, अब मेरे को थोड़ा लगा कि मेरे पास अभी मैं फ्री टाइम है तो मैंने एडिटिंग करके वीडियो भेजी। ठीक है, और दूसरी चीज़ मैंने वहाँ पे मैं गई थी आईसीयू में मेरे भाई की रिपोर्ट लाने के लिए, लेकिन उन्होंने नर्सिस ने ये बोला था मुझे कि शाम तक आएँगी, सारी रिपोर्ट आएँगी, अभी कुछ रिपोर्ट्स आनी बाकी है, वो इकट्ठी शाम को दे देंगे रिपोर्ट। ठीक है, ये बात बोली थी, ये चीज़। और एक बात बताओ देखो हर किसी का नेचर होता है। अब देखो दूसरी चीज़, अब जब मैंने ये बात बोल दी कि हाँ भाई कि रिपोर्ट डॉक्टर नहीं दे रही, ठीक है, उसने प्रेशर बनाया होगा नर्सिस के ऊपर कि अभी दो अभी दो रिपोर्ट। मैंने प्रेशर नहीं बनाया, देखो हर किसी का अपना नेचर होता है है ना? उस, मैंने सोचा कि चल ठीक है, अब इकट्ठी रिपोर्ट शाम को दे देंगे। तो इसमें मैं भी कोई गलत नहीं हूँ, ठीक है? कहीं डॉक्टर ने जो बोला, मैंने डॉक्टर की बात मानी, ठीक है? डॉक्टर ने बोला कि उन्होंने नर्सिस वगैरह जो भी यहाँ पे थी स्टाफ ने कि मैंने मांगी थी रिपोर्ट, मैं कोई वीडियो बनाने नहीं गई थी, मेरे भाई से मिलने गई थी, ठीक है, उस दिन। और शॉपिंग क्या कर रही थी? मैंने शॉपिंग में अपने भाई के लिए घड़ी खरीदी थी, वो शॉपिंग कर रही थी, तो इसमें मैंने क्या गुनाह कर दिया? अगर मैंने थोड़ा बहुत वीडियो बना के आप लोगों को दिखा भी दिया कि हाँ मैं मेरे भाई के लिए बुक खरीद रही थी या कोई किताबें मैंने खरीदी, अपने बच्चे के लिए फल फ्रूट खरीदना शॉपिंग होती है क्या? मुझे बता दीजिए कि शॉपिंग कर रही थी ये। शॉपिंग में ऐसा क्या मैं कपड़े लत्ते अपने लिए फ़ैशन मार रही थी या फ़ैशन की चीज़ें खरीद रही थी? मैंने कौन सी शॉपिंग करी थी आप करी है वीडियोस में, आप खुद देख लो। ये तो वही बात होगी ना जो मेरी सास ने कर दी थी जब सनी ऐसे हॉस्पिटल में एडमिट थे कि ये तो गोंद के लड्डू खा रही है, जबकि मैं उस टाइम वो थी, क्या कहते हैं, जच्चा थी। जच्चा को तो खाने पड़ते हैं गोंद के लड्डू, वरना दूध नहीं उतरता माँ का बच्चे के लिए। तो वही चीज़ होती है ना, किसी को ऐसे जज करना, मैं मैं तो किसी को जज नहीं कर रही है ना यहाँ पे। तो वो चीज़ आप खुद सोचिए ना, मैं शॉपिंग क्या कर रही हूँ, बच्चे के लिए फल फ्रूट खरीदना शॉपिंग होती है, बच्चे के लिए कोई किताब खरीद ली या बुक्स खरीद रही हूँ मैं दो तीन पढ़ने के लिए, क्योंकि खाली बैठी हूँ वहाँ कुछ काम नहीं हो रहा, तो दो तीन अच्छी पॉजिटिव बुक्स खरीद ली मैंने मोटिवेशनल की थोड़ी हिम्मत मिलेगी, तो ये शॉपिंग होती है। शॉपिंग का मतलब भी आप लोग समझते हो क्या होता है शॉपिंग? ये शॉपिंग होती है कि हाँ आपने कोई किताबें खरीदी या कुछ खाने पीने का सामान आप खरीद रहे हो बच्चे के लिए, वो शॉपिंग होती है। ये तो ज़रूरत का सामान होता है, ठीक है। और, और तो कैमरा पकड़ के उस चीज़ की वीडियो बनाना, भाई वो मेरा काम है। अगर वो काम मैं ना करूँ ना तो मैं सर्वाइव भी नहीं कर पाऊंगी, मैं भूखी मर जाऊंगी, ठीक है। तो मुझे तो पता है मेरे को हर हालात में अपनी वीडियो भेजनी है, हर हालात में काम करना है।
सौ खर्चे आके खड़े हो जाते हैं। मेरा बच्चा मेरी तरफ़ देखता है कि मैं करूँगी। मेरा बच्चा मुझसे माँगता है कि हाँ मेरी माँ मुझे ये चीज़ दिलवाएगी। तो मैं अपने बच्चे को तो डिसअपॉइंट नहीं कर सकती ना। मेरा बच्चा मेरे को कहता है कि आज अभी मांग रहा है, वो मुझे कह रहा है रिमोट वाली कार दिलवा दो मम्मी मुझसे, कई दिन से मुझे मांग रहा है। कह रहा है अब मैं बड़ा हो गया। मैं कहती थी ना छोटा है विहान, अभी तू बड़ा होएगा तब मैं दिलवाऊँगी। रोज माँगता है मेरे से, कहता है मम्मी मेरे को अब दिलवा दो रिमोट वाली कार। मैं दिलवा इसलिए नहीं रही क्योंकि वो दो दिन में तोड़ देगा फिर यहाँ, मतलब फिर वही है ना, अभी और थोड़ा सा समझदार हो जाए क्योंकि वो महँगी आती है, फालतू में पैसे खर्च हुए एक दिन में वो तोड़ दे। बाकी पड़ोस के फिर बच्चे भी फिर, फिर वही है ना, सारे आ जाते हैं, फिर वो भी कहीं आधे खिलौने तो पड़ोसी के बच्चे, पड़ोसियों के बच्चे तोड़ देते हैं मेरे विहान के। विहान नहीं तोड़ता अपने खिलौने, पड़ोसियों के बच्चे रोज का हर दो तीन दिन में एक खिलौना कोई ना कोई बच्चा बाहर का तोड़ देता है विहान का, क्योंकि समझदार नहीं है, छोटा है विहान। इसीलिए मैंने विहान के जो नए नए खिलौने हैं ना सारे दीवान में रख दिए अभी काफ़ी हद तक। अभी और भी रखूंगी, जो जो खिलौने दिख रहे हैं ना, जो पुराने हो रखे हैं ना विहान के, अभी चार पाँच महीने उसको वही दूंगी। फिर वो वाले पुराने खिलौने विहान तोड़ देगा ना अपने, जो बिल्कुल ही कचूम्बर निकाल देगा जब इन खिलौनों का, फिर ये खिलौने डिस्कार्ड करके फिर इसके नए खिलौने दूंगी। सारे खिलौने बच्चे को एक ही टाइम पे देने भी नहीं चाहिए, सारों में फिर वही है ना, तोड़ फोड़ करता है बच्चा, नुकसान खुद भी करेगा दूसरे बच्चे भी करते हैं। दो चार दो चार खिलौने दूंगी इसको मैं। तो यही बात होती है ना, देखो इसलिए काम मुझे करना पड़ता है। और बात आई किसी ने मेरी पर्सनल लाइफ के ऊपर बोला कि हाँ सनी सनी के टाइम भी यही चीज़ हो रही थी, सनी भी बाहर था हॉस्पिटल में था और ये कलेश कर रही थी, ये क्या मेरे घर में बैठा था जो देख रहा था कि मेरे कलेश कर रही थी नहीं कर रही थी। जरा सोचिए आप लोग ये चीज़ है ना, कलेश मेरे साथ कौन कर रहा था ना वो सबको पता है, दुनिया को पता है कि मेरे साथ क्या हो रहा था वहाँ पे, ठीक है। तो कलेश कर रही थी, ये कर रही थी, चल जाने दो यार, जाने दो, दुनिया है कुछ ना कुछ तो कहती है, है ना, बोलती है। बाकी ठीक है, मुझे पता है कि मेरे को मेरे बच्चे पे ध्यान देना, अगर मैं टेंशन में रही तो मेरा बच्चे का नुकसान होगा, तो मुझे स्ट्रॉन्ग माइंड होके काम भी करना है, वीडियो भी डालनी है और अपने बच्चे को भी पालना है। और जो बात आई टाइम की, तो देखो यहाँ पे रहती तो यहाँ की वीडियो डालूंगी, वहाँ रहूँगी तो वहाँ की ही डालूंगी ना वीडियो, काम है मेरा वीडियो का। अब मैं एक महीना वहाँ पे बैठी रहती है असम में, तो मैं खाली अपना एक महीने का काम तो नहीं छोड़ सकती ना कि मैं वीडियो ही ना बनाऊँ, अपना कुछ भी काम ना करूँ, तो मैं अपना बच्चा कैसे पालती, ये बता दो ना, कहाँ से करती मैं। अभी भी इस महीने थोड़ा बहुत मैंने काम किया, फिर भी किया जैसे भी हो पाया, पिछले दस बारह दिन से कर रही हूँ, वीडियो डाल रही हूँ, आगे भी डालूंगी तो कम से कम एक सैलरी आ जाएगी। मान लो महीने का आ जाएगा बीस हज़ार आ जाएगा, तो बीस हज़ार रुपये में मेरा अगला महीना अच्छे से चल जाएगा, घर खर्च तो चलेगा ना मेरा। फिर कैसे छोड़ दूँ मैं काम करना? मेरे ऊपर कोई बैठा है क्या जो मेरे को कमा के खिलाएगा, या मेरे ससुराल वाले मेरा खर्चा उठाते हो, या मेरे मायके वाले मेरा खर्चा उठाते हो, ठीक है, तब तो कोई बोले भी है ना कि हाँ भाई मत कर काम, हम तेरे को पैसे देने लग रहे हैं। भाई कोई मेरे को दो रुपये आके खड़ा होके दे तो नहीं रहा ना, मेरे को खुद ही कमाने हैं, खुद ही अपना खर्चा उठाना है। तो बताओ मैं क्या गलत कर रही हूँ, काम कर रही हूँ तो करूँगी ना मैं अपना काम, ठीक है जी। और दूसरी चीज़, मेरी दो तीन वीडियोज़ रखी हुई हैं जो मैं एडिट नहीं, एडिट करके डालने के लिए वाईफाई की प्रॉब्लम आ रही है मेरी पिछले तीन चार दिन से, इसीलिए मेरी वीडियोस में डिले हो रहा है। अभी कुछ भी जो भी दिक्कत आ रही है, तीन, अभी भी चार पाँच दिन मेरा वाईफाई ऐसा ही चल रहा है, लगेगा टाइम। जैसे ही वाईफाई ठीक हो जाएगा तो मैं, वरना एक पड़ोसी है हमारे यहाँ पे, उनके वाईफाई अगर चल रहा होगा तो उनके घर डाल के आ जाऊँगी आज वीडियोज़, वही मैंने सोचा है। ठीक है जी, एंड करती हूँ वीडियो, अपना खूब सारा ध्यान रखिए, bye bye, take care, lots of love.